छात्रों आज हम लोग सीखेंगे oxford junior english grammar के exercise 83 का हल करना। और जैसे कि पता आप लोग को, ये जो है ये voice है और ये है मिसलेनियस, यानी कि विविध प्रश्नावली से, यानी कि जितना हम पढ़े हैं voice उन सभी में से जो है मिला जुला कर है। और यहाँ पे डायरेक्शन में कहा जा रहा है put the following into the passive, यानी इसको जो है पैसिव में बदल देना है और ये जो है ये एक्टिव है, इसे जो है पैसिव में बदल देना है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, वी रिस्पेक्ट हिम, हम उनका आदर करते हैं, वी रिस्पेक्ट हिम। तो ये जो है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है और यहाँ पे देखिए हिम जो है ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे हम इसको जो है सब्जेक्ट बनाएंगे, पैसिव में जो है इसको सब्जेक्ट बनाएंगे, यानी कि हिम को जो है ही में बदल देंगे। क्या करेंगे, ही, और ये जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो ही के साथ क्या आएगा, इज, ही इज, और लिखेंगे रिस्पेक्टेड, इसका भी थ्री रिस्पेक्टेड, रिस्पेक्टेड, और बाई जिनका प्रयोग करेंगे, लिखेंगे बाय और वी को अस में बदल देंगे, बाय अस, इस तरह से। अब देखिए people speak Hindi in Bihar, यानी कि लोग बिहार में हिंदी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम पहले जो है हिंदी जो है ना, यहाँ पे हिंदी को जो है ऑब्जेक्ट है ये यहाँ पे सब्जेक्ट हो जाएगा, तो लिखेंगे हिंदी, हिंदी, और ये भी जो है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो ई जाएगा, हिंदी इज, और लिखेंगे स्पोकन, स्पोकन, और यहाँ पे जो है बाय एजेंट का प्रयोग नहीं होगा, लिखेंगे in Bihar, in Bihar, in Bihar, इस तरह से। अब देखिए they are repairing the road, वे लोग रोड की मरम्मत कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले लिखेंगे हम द रोड, क्या लिखेंगे, द, द रोड, रोड, और ये जो है ये, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, तो यहाँ पे जो है द रोड के साथ ई जाएगा, ईज, और इसमें जो है बीइंग का प्रयोग होता है, ठीक है, B E I N G being, और रिपेयरिंग है ना तो इसका भीतर लिखना है रिपेयर्ड, रिपेयर्ड, और यहाँ पे जो है बाय एजेंट का प्रयोग करिए या ना करिए, तो हम कर देते हैं, आप ना करिएगा तो भी चलेगा। The road is being repaired by, by them, them. अब देखिए you have made several mistakes, तो यहाँ पे देखिए यू हैव मेड, ये जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, you have made several mistakes, तो पहले लिखिए several mistakes, several, several mistakes, mistakes, और यहाँ पे आपको लिखना है have been, several mistakes have been, have है ना, तो यहाँ पे बीन का प्रयोग कर देना है, हैव, यहाँ पे हैज भी होता है लेकिन सेवरल मिस्टेक्स जो कि प्लूरल है तो हैव आएगा, हैव बीन, बीन, और यहाँ पे मेड जो है मेड ही लिखाएगा, भी थ्री है ये मेड, और बाई जिनका प्रयोग करेंगे बाय, और लिखेंगे यू, यू। अब देखिए the doctor is examining the patient, तो लिखेंगे द पेशेंट, द पेशेंट, पेशेंट, और ये जो है देख रहे हैं एग्जामिनिंग, ठीक है, तो ये जो है ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस से है, तो यहाँ पे इज आएगा, द पेशेंट इज, और लिखेंगे बीइंग, बीइंग, और एग्जामिन्ड लिख देंगे भी थ्री इसका, एग्जामिन्ड, एग्जामिन्ड, और यहाँ पे बाइजन का प्रयोग नहीं करेंगे। अब देखिए someone stole my pen, कुछ लोगों ने मेरा कलम चुरा लिया, तो यहाँ पे पहले लिखेंगे माई पेन, लिखेंगे माई पेन, और ये जो है ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, देख रहे हैं, तो यहाँ पे वाज आएगा, सिंगुलर है, वाज, वाज, और इसका जो है भीतर लिखना है स्टोलन, स्टोलन, और बाइजन का प्रयोग नहीं करना है, माई पेन वाज स्टोलन। अब देखिए they looted the house yesterday, तो यहाँ पे पहले लिखेंगे the house, the house, house, और यहाँ पे लूटेड जो कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो वाज आएगा, ये सिंगुलर है ना, ये सिंगुलर है, थर्ड पर्सन सिंगुलर, तो वाज आएगा, वाज, और यहाँ पे लिखेंगे लूटेड, इसी का भी थ्री लिखेंगे लूटेड, लूटेड, और यहाँ पे जो है बाइजन का प्रयोग नहीं करना है, द हाउस वाज लूटेड, और सीधा लिखना है यस्टरडे, यस्टरडे। अब देखिए they were cutting the old trees, ये जो है ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस से है, और यहाँ पे हम पहले लिखेंगे द ओल्ड ट्रीज, क्या लिखेंगे द, द ओल्ड, और लिखेंगे ट्रीज, ट्रीज, और यहाँ पे जो है ये भी प्लूरल है तो वर आएगा, वर, और लिखेंगे बीइंग, बीइंग, और यहाँ पे जो है कट का भीतर लिखना है, कट, कट ही होता है, ठीक है, और यहाँ पे बाइजन का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है, आप कर भी सकते हैं, नहीं तो छोड़ दीजिए। The children had eaten the cakes, तो पहले लिखेंगे द केक्स, लिखेंगे द केक्स, केक्स, और देखिए यहाँ पे हैड है जो कि पास्ट परफेक्ट टेंस से है, तो यहाँ पे हैड बीन हो जाएगा, the cakes had been, had been, been, और इसके बाद जो है ईटन का भी थ्री लिखना है, ईटन, ईटन का भी थ्री ये सेम है, ठीक है, ईटन ही है, ईटन, और यहाँ पे बाई जन का प्रयोग करेंगे, by the children, the children, by the children. अब देखिए the police arrested some thieves last night, तो पहले लिखेंगे सम थीव्स, सम, सम और थीव्स, थीव्स। यहाँ पे देखिए द पुलिस अरेस्टेड यानी कि गिरफ्तार कर लिया, ये जो है ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, तो सम थीव्स और वर आएगा, वर, और लिखेंगे अरेस्टेड, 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 और लिखेंगे लास्ट नाइट, यहाँ पे बाइजन का प्रयोग नहीं होगा, last, last night, last night. अब देखिए we shall discuss the matter tomorrow, तो ये जो है ये फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है, we shall discuss the matter tomorrow, तो पहले लिखेंगे the matter, the, the matter, मैटर और लिखेंगे शैल बी, शैल, सॉरी यहाँ पे जो है मैटर जो है मैटर के साथ शैल नहीं आएगा, विल आएगा। वी के साथ शैल आया है, आई और बी के साथ केवल शैल आता है, मैटर के साथ विल आएगा। यहाँ पे विल लिखिए, ठीक है, इसको शैल को काटिए, विल लिखिए, विल और बी लिखेंगे, बी और डिस्कस्ड लिखेंगे, डिस्कस्ड। और इसके बाद जो है बाई जेन का प्रयोग नहीं करना है, सीधा लिख देना है tomorrow, the matter will be discussed tomorrow, tomorrow. People will remember him, तो यहाँ पे पहले हम जो है हिम जो है ऑब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट हो जाएगा, तो हिम को जो है ही में बदल देंगे, लिखेंगे ही और ही के साथ क्या आएगा, विल आएगा, ही विल और लिखेंगे बी, बी रिमेम्बर्ड, रिमेम्बर्ड, और यहाँ भी बाई जेन का प्रयोग नहीं करना है। अब देखिए he will have completed the work, he will have completed the work, ये जो है फ्यूचर परफेक्ट टेंस से है, तो पहले यहाँ पे हम लिखेंगे द वर्क, ये ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट हो जाएगा, लिखेंगे द वर्क, वर्क और इसके साथ विल आएगा, विल और लिखेंगे have been, have been, been, the work will have been और लिखेंगे कंप्लीटेड, कंप्लीटेड, कंप्लीटेड और बाय जिनका प्रयोग करेंगे, लिखेंगे बाय और ही को ही में बदल देंगे, यहाँ पर लिख देते हैं ही, ही। अब देखिए I can solve the problem, I can solve the problem, यहाँ पे जो है कैन जो है ये मॉडल ऑक्सिलरी है, ठीक है, तो इसके बाद जो है बी का प्रयोग कर देना है और सॉल्व का जो है भीतर लिख देना है। तो पहले लिखिए the problem, the problem, problem, problem और इसके बाद कैन लिखना है, कैन और बी लिखना है, बी और लिखेंगे सॉल्व्ड, सॉल्व्ड और बाई जिनका प्रयोग करना है, बाय और आई को मी में बदलिए, मी कुछ और। शी कुड हेल्प हिम, यहाँ पे जो कुड है ये भी है जो मॉडल एक्सलरी है, तो यहाँ पे हम जो है ये हिम को पहले जो है ये ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे ही होगा, ठीक है, ही और यहाँ पे कुड लिखेंगे, C O U L D could, और बी लिखेंगे, बी मॉडल ऑक्सिलरी के बाद जो है बी का प्रयोग होता है, और इसके बाद जो है हेल्प का भी थ्री, हेल्प्ड, हेल्प्ड और बाई जिनका प्रयोग करना है, बाय और यहाँ पे सी है ना तो इसका हर हो जाएगा, हर। अब देखिए सी में डिफीट यू, तो पहले लिखिए यू, लिखिए यू, यू और मे लिखिए मे और बी लिखिए बी और लिखिए डिफीटेड, डिफीटेड और बाई जिनका प्रयोग कीजिए, बाई और हर लिखिए, सी को हर में बदलिए। अब देखिए they might win the game, तो पहले लिखिए the game, the game, the game और लिखिए माइट, माइट और बी लिखिए बी और विन का भीतरी वॉन, वॉन और बाई जिनका प्रयोग कर सकते हैं और ना भी कर सकते हैं, कर देते हैं बाई और दे को दे में बदलिए, दे। अब देखिए we should help the poor, तो पहले लिखिए the poor, the poor, poor और लिखिए शुड, शुड और बी लिखिए बी और हेल्प लिखिए हेल्प्ड, हेल्प्ड और लिखिए बाई जिनका प्रयोग कीजिए बाई और वी को अस में बदलिए, अस। ही वुड इन्फॉर्म अस, तो ये अस जो है ये ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट हो जाएगा, तो अस को आप वी लिखिए, वी और लिखिए वुड, वुड और बी लिखिए बी और इन्फॉर्म्ड लिखिए भी थ्री इसका इन्फॉर्म्ड, इन्फॉर्म्ड और लिखिए बाई एजेंट का प्रयोग कीजिए बाई और ही को हिम में बदलिए हिम। अब एक और है देखिए यू मस्ट सपोर्ट हिम, तो हिम जो है इसको ये ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट हो जाएगा, तो लिखिए यहाँ पे ही, ही और लिखिए मस्ट, मस्ट और बी लिखिए बी, ही मस्ट बी और इसके बाद आपको जो है ये सपोर्टेड लिखना है इसका V three, S U double P O R T E D supported और बाई जिनका प्रयोग करना है लिखिए बाई और यू को जो है यू ही लिखिए, you, he must be supported by you.